सिद्ध कामना क्रिया क्या है? सिद्ध कामना क्रिया वो क्रिया है 15 मिनिट की जिसके माध्यम से आप 24 घंटे में कभी भी अपनी चेतनमन की चाह को और चेतनमन में पहुचा सकते हैं कई मित्र कहते हैं कि संजियोनी क्रिया का भ्यास करने की कोशिश करता हूं कर नहीं पाता हूं छूट जाती बहुत संखेप में पहली चीज में यही कहना चाहूंगा कि आप यानि हर मनुष इस प्रतिवी पर अपने मन का गुलाम और जन्मों जन्मों से मन की गुलामी करते हुए हम आये हैं हम कभी अपने मालिक अपने मास्टर नहीं बन सके we could never be our masters and even today we are not our masters, we are slaves of our desires and all our desires are the manifestations of the faculties of our mind जिसे मन कहते है यानि मन तरह तरह के जारों में हमें उल्जा देता है और मैं आप से कहूं ये स्वभाविक है कि ध्यान में आपका मन नहीं लगता है क्यों? क्योंकि ध्यान का अर्थ है मन की मौत ध्यान का अर्थ है मन के जालों से मुक्त हो जाना ध्यान का अर्थ है मन का मालिक बन जाना तो जिसके तुम मालिक बनना चाहोगे वो आसानी से तुम्हें अपना मालिक बनना देगा, वो तो बिरोध करेगा ही, वो तो आपको तरह-तरह से बढ़काएगा ही, वो तो तरह-तरह से बाधा पैदा करेगा ही, तो एक और मन बाधा पैदा करने की अपनी स्वाभाविक आदत नहीं छोड़ेगा, लेकिन अगर आपको उस पर विजय पानी है तो आपको भी उतना ही संकल्प करना पड़ेगा कि ये बाधा करें लेकिन फिर भी मैं आधे घंटे के लिए संजीवनी क्रिया के नाम पर बैठूंगा वो बाधा करें वो आपको डराएं वो चाटन करें वो भ्रम पैदा करें आपको हटाएं लेकिन आप अपना संकल्प इतना जारी रखें कि मोटी मोटी बात मैं इतना ही कह सकता हूं कि अपना समय एक पक्का कर ले और इस्थान पक्का कर ले और दूसरी बात कहना चाहता हूं कि यथा संभो सोकर उठने के बाद जितना जल्दे से जल्दे इसको कर सकते हैं मैं नहीं कह रहा हूँ कि सोकर कब उठे लेकिन जब भी सोकर आप उठते हैं सबसे पहला काम आप संजीवनी क्रिया के लिए लखे तब आपको सफलता मिलने में सीगर्टा उपलब्द होगी दूसरी बात मैं आप से कहना चाहता हूँ कि मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूँगा मैं परम आनंद को पाकर ही रहूँगा इसका प्रगाड संकल्ब आपके आउचेतन मन में पैदा हो जाना चाहिए ये प्रगाड संकल्ब आपके आउचेतन मन में कैसे पैदा होगा सिर्फ रात को मैंने बताया जब आप सोने जाते हैं बिश्तर पर लेट गए हैं और जो आप पाना चाहते हैं भोतिक जगत की या जो भी आपकी आकांग्शा है पाने की उसको दोहराते दोहराते सोना है तो उसको दोहराते दोहराते एक संकल्प अंत में ये भी दोहराएं कि मैं ध्यार में प्रवेश करके रहूँगा मैं परम आनंद को प्राप्त करके रहूँगा कम से कम पाँच बार मन ही मन मन ही मन मन ही मन इसी संकल्ब को दोहराते हुए सो जाएं बहुत बड़ा चमतकार होगा धीरे धीरे एक ना एक दिन ये आपके ओचेतन मन को पकड़ लेगा और ओचेतन मन ने इस संकल्ब को पकड़ लिया आपके तो समझ लेना बाकी सारी चीजें तो इसके पीछे पीछे चली आएंगी परम आनंद को पारे का संकल्ब आपका पूरा होने लगा फिर बच्ता क्या है ये छोटी मोटी आक अंग्षा हैं तो अपने आप पुरी हो जाएंगी आपकी ये संकल्ब आपके ओचेतन मन में भर जाना चाहिए और ये प्रगाड संकल्ब भाव के साथ नीद में प्रवेश करें एक दिन पाएंगे कि चमतकार होने लगा है और शेतन मन अपने आप आपके इस काम को सरल बना देगा अब मैं तीसरी बात कहना चाहता हूँ जैसा मैं हमेशा आप से कहता हूँ कि भगवान से उन्हें ध्यान में प्रवेश करने की 112 विधियां दी और आज तक इस प्रतिवे पर उसके बाहर कोई विधि नहीं पैदा हुई लोगों ने उसी का घाल मिल करके तरह तरह की विधियां बना दी उसका कोई औचित नहीं है लेकिन खांटी सुद्ध विधियां 112 है और उन 112 विधियों में से एक एक विधि के प्रयोग से अभ्यास से बहुत गहनता से गुजरा हूँ अभ्यास करने के लिए ही नहीं उनका बायोलोजिकल साइंटिफिक एक्सप्रिमेंटेशन करने के हिसाब से और तब मैं बहुत गहरी छान बीन परिक्षंड के बाद इस निसकस पर पहुँचा कि 21 सदी के आदमी को हिर्दे के इंद्रित विधि ही ध्यान के रूप में देना सरबादिक उप्योगी और सरबादिक प्रभावकारी होगा इसकी पीछे बहुत मात्पून कारण उन सारे लोगों के अनभो का सार है मेरे अपने व्यक्तिकत अनभो का सार है कि आप दो तलों पर जीते हैं मस्तिस का तल और हुर्दे का तल आज एक कीसुई सदी का आदमी 99% बुद्धी के तल पर जीता है बुद्धी प्रधान हो गया है हर आदमी तो उसकी चेतना उसकी कांसेसनेस उसकी प्राण उर्जा 99% कहाँ केंदृत रहती है बुद्धी में और ध्यान का सारा उद्धी ये है कि अपनी प्राण उर्जा को आटमा पर केंदृत करना है आतमा के संपरक में ले जाना है जो व्यक्ति जितना अधिक आत्मा के निकट होता है वो व्यक्ति उतना ही अधिक बुद्धिमान होता है वो व्यक्ति उतना ही अधिक जीवन में असाधारन सपलता प्राप्ट करता है वो व्यक्ति धीरे धीरे आत्मस्त होने की इस्तिति में पहुंचता है और परमानंद को तो ध्यान का उद्धे से क्या है आत्मस्त होना आत्मा के निकट होना आत्मा में इस्थित होना बुद्धी का सीधे आत्मा से कोई संबंध नहीं है जिनों ने आपके बींग को भीतर से जाना सारे संबुद्धों का अनुबो मेरा अनुबो कहता है बुद्धी का आत्मा के सा सीधा कोई संबंद नहीं है बुद्धी का हिर्दय से संबंद है हिर्दय एक और तो आपके आत्मा से जुड़ा हुआ है दूसरी और बुद्धी से जुड़ा हुआ है बुद्धी से सीधे आत्मा पर नहीं जा जा सकता है जो चेतना आपकी बुद्धी पर केंद्रित है उसक आत्मा की तरफ सरकना उसके लिए साज, शरल और सुगम हो जाएगा तो ये जो चेतना 24 गंटे आपकी घूमती रहती है बुद्धी के इर्दिगिर्द मस्तिस्क केंदरत हो गई है जैसा मैं हमेशा कहता हूँ आज कल प्यार भी आप करते हैं तो बुद्धी से सोच विचार की हिर्दे का काम भी बुद्धी से ले रहे हैं बुद्धी से क्या नहीं कर रहे हैं आप यहां तक कि मनोब ज्यानिक कहते हैं कि बुद्धी से ही 90% मैथुन का कार्ये कर रहा है 21 सदिक आदमी वो बहुत कतरनाग है, वही हरतरा की विच्षिप्तता है, हरतरा की पागल परने, हरतरा की विकार, हरतरा की हिंसा, उपद्रो, अशान्ती, तनाव, स्ट्रेस, सबका कारण है, यह कि जो जिस सिंद्रिय का काम है उससे करो, कोई ज्यादा नुकसान की बात नहीं है, लेकिन अगर मस्तिष्क से मैतुन करेंगे, तो एक तो मस्तिष्क खराब होगा, और दूसरे, मैतुन से जो त्रिपती मिलती है, जो बैयलोजिकल उसकी बेनेफिट से हैं, उससे भी आप बंचित हो जाएगे, उसको जो रुपान्दृत किया जा सकता है, उससे भी बंचित हो तो चेतना को हिर्दय की ओर करिए, फिर धीरे धीरे वो अपने आप हिर्दय केंद्रत होने लगेगी, अंतिम कारण जिसके करण मैंने इसे चुना है आपके लिए, ये हिर्दय केंद्र आपके सुक्ष्म शरीर का सबसे महत्व पूर्ण आयाम है, आपके संपूर्ण जीवन क केंदर ही हिर्दय हिर्दय की पहली धड़कन के साथ आप अस्तित्त में आते हैं और अंतिम धड़कन के साथ आप संसार से विदा हो जाते हैं इस पहली धड़कन और अंतिम धड़कन के बीच में ही आपका सारा जीवन है इसलिए जो जीवन का केंदर है हिर्दय उस पर केंद इंद्रित बिधी को मैंने ध्यान बिधी के रूप में 21 सदी के आदम के लिए चुना है, सारी दुनिया के 21 सदी के आदम के लिए इस से ज़्यादा महत्पूर्ण उपयोगी और कोई दूसरे ध्यान की बिधी नहीं है। दूसरी बात, Biologically हिर्दय से ही आपके सारे शरीर में रक्त कसंचार होता है। और जब आप हिर्दे पर ध्यान के इंद्रित करते हैं तो ध्यान की विज्ञान का सार है जिस पर भी आपका ध्यान जाता है जहां आपका ध्यान रहता है जिस पर आप ध्यान करते हैं वो स्वस्थ होता है ससक्त होता है और शक्तिशाली होता है जैसे बच्चे का ध्यान करें सब्सक्राइब जहां हम और जिएक करेंगे उनमें अच्छे फूल नहीं हरदे आप कम से कम हर रोज आधे घंटे दज करेंगे संजीन इंय को थे मादने से तो यहां से शंपुरूल शरीर केरें रक्तिanklings सरी अपार होताि है वह फिर देश व कम हरे अथे इस शर्म sembla दो शक्ति शाली होगा और वहां से संबंधित रक्त जो पूरे सरीर में संचरित होता है आपके हिर्दे और रक्त से संबंधित कोई भी बिमारी आपकी जिंदगी में कभी नहीं आ सकती ध्यान ही उसका सबसे बड़ा उप्चार कर देगा हुआ हुआ है उसका सकती एा है कर दो हुआ है हुआ है